नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप सब मजे में ही होंगे। दोस्तों, आज की वाली वीडियो काफ़ी ज़्यादा धमाकेदार होने वाली है बिकॉज आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को एक ऐसे फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसने यहाँ पे धमाकेदार Stock Split अनाउंस किया है टू इस टू टेन के रेशियो से। दोस्तों, टू इस टू टेन के रेशियो का मतलब ये है, अगर आपके पास में इस कंपनी के दो स्टॉक्स है तो यहाँ पे आपके दो स्टॉक्स दस स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर इसी स्टॉक की मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स दूंगा, बताऊंगा इसके fundamentals, financials, share holding patterns कैसे हैं एंड साथ ही साथ में बात करेंगे यहाँ पे हम अदर चीज़ों के बारे में। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखना है, कहीं पे भी स्किप मत करना, बिकॉज अगर आप इस वीडियो को कहीं पे भी स्किप करोगे तो आप काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिस कर जाओगे इसी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक के बारे में, जो कि पर्सनली मैं नहीं चाहता यहाँ पे आप कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस करो, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखना है, कहीं पे भी स्किप मत करना। चलिए दोस्तों, अभी के अभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बताता हूं आपको कौन सा है फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक जिसने यहाँ पे धमाकेदार Stock Split अनाउंस किया है टू इस टू टेन के रेशियो से। दोस्तों, इस स्टॉक का नाम बता देने से पहले मैं आप लोगों को इसके कुछ और डिटेल्स के बारे में बता देता हूं। सबसे पहले हम बात करते हैं स्टॉक के पास्ट रिटर्न्स की। तो पास्ट वन ईयर के अंदर में स्टॉक ने 152.76% के रिटर्न्स दिए हैं, जो कि एक साल के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा धमाकेदार रिटर्न्स हैं। स्टॉक के करंट प्राइस की बात करें तो करंटली 359.05 रुपीज़ के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। एंड वहीं बात करें अगर हम स्टॉक की परफॉर्मेंस की, तो जो 52 वीक लो है स्टॉक का वो 134 रुपीज़ का एंड 52 वीक हाई है 406.70 रुपीज़ का। इस कंपनी के फंडामेंटल्स की बात करते हैं तो जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है इस कंपनी की वो 316 करोड़ की है। पीई रेशियो यहाँ पे 10.92 का है, पीबी रेशियो 0.46 का है, इंडस्ट्री पी यहाँ पे 31.01 का है, डेट टू इक्विटी रेशियो 0.16 का है, आरओई यहाँ पे रिटर्न ऑन इक्विटी 4.99% की है, ईपीएस यहाँ पे 20.55 का है, डिविडेंड यील्ड यहाँ पे जीरो है बिकॉज कंपनी यहाँ पे डिविडेंड नहीं देती है। बुक वैल्यू स्टॉक की 487.56 रुपीस की एंड फेस वैल्यू यहाँ पे 10 रुपीस की है। दोस्तों, कंपनी के ऑल ओवर फंडामेंटल्स तो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे कंपनी के फाइनेंशियल्स की। सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे रेवेन्यू की 2018 से लेकर 2022 तक के डेटा की। तो 2018 में जो रेवेन्यू था वो था 1168 करोड़ का एंड उसके बाद 2020 तक ये घटता चला गया एंड 2021 में भी इवन ये कम रहा था काफ़ी एंड 2022 करंट ईयर में 991 करोड़ पे आ गया है। चलिए बात करते हैं प्रॉफिट की। तो 2018 में यहाँ पे कंपनी लॉस में थी 42 करोड़ के, उसके बाद यहाँ पे लॉस बढ़ा 2019 में 180 करोड़ का लॉस हो गया था एंड उसके बाद में यहाँ पे थोड़ी सी रिकवरी करके 14 करोड़ के लॉस पे आई थी। देन अगेन 2021 में 94 करोड़ का लॉस एंड करंट ईयर 2022 में प्रॉफिट आया है 29 करोड़ का। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे नेटवर्थ की। तो नेटवर्थ 2018 में थी 798 करोड़ की एंड उसके बाद 2020 तक ये डिक्लाइन होती गई। 2020 के बाद यहाँ पे थोड़ी सी रिकवरी करनी चालू हुई, जहाँ पे अभी करंट ईयर में 2022 के अंदर में 686 करोड़ पे आ चुकी है। तो फाइनेंशियल्स मैं नहीं कहना चाहूँगा इतने अच्छे हैं, एवरेज फाइनेंशियल्स हमें यहाँ पे इस कंपनी के देखने को मिल जाते हैं। चलिए बात कर लेते हैं अब इस कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की। सबसे पहले हम बात करेंगे जून 2021 के डेटा की एंड देन उसे कंपेयर करेंगे जून 2022 से। जून 2021 में प्रमोटर्स के पास 71.85% का स्टेक था, रिटेल इन्वेस्टर्स के पास 25.56% का स्टेक था, अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस के पास में 2.58% का स्टेक था एंड म्यूचुअल फंड हाउसेस के पास यहाँ पे परसेंट का स्टेक था। कंपेयर करें इसे हम जून 2022 से तो प्रमोटर्स की करंट होल्डिंग 71.03 परसेंट पे आ चुकी है। अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पे 0.82 परसेंट की सेलिंग करी है प्रमोटर्स ने। वहीं बात करें रिटेल इन्वेस्टर्स की तो करंट होल्डिंग 26.52 परसेंट पे आ चुकी है। अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पे वन परसेंट की परचेजिंग करी है रिटेल इन्वेस्टर्स ने। अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस की बात करें तो करंट होल्डिंग 2.45 परसेंट पे आ चुकी है। अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पे 0.13 परसेंट की सेलिंग करी है retail investors sorry domestic institutions ने। फॉरेन इंस्टीट्यूशंस की बात करें तो जीरो परसेंट का जीरो परसेंट ही है एंड यहाँ पे म्यूचुअल फंड हाउसेज ने भी अपना zero point zero one percent sale कर दिया है एंड करंटली यहाँ पे जीरो परसेंट पे आ चुके हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की बात करें तो ये थोड़े से एवरेज से थोड़े से अच्छे हैं, ज़्यादा अच्छे हमें नहीं देखने को मिलते। चलिए बात कर लेते हैं इस कंपनी के नाम की। तो जो स्टॉक का नाम है वो है मफतलाल इंडस्ट्रीज लिमिटेड। कंपनी का जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का कोड है वो है five zero zero two six four. And वहीं बात करें कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की तो यहाँ पे आप अपनी स्क्रीन के ऊपर कंपनी का ऑफिशियल लेटर देख सकते हो, जहाँ पे क्लियरली मेंशन है कंपनी ने यहाँ पे टू इस टू टेन के रेशियो से stock split अनाउंस किया है, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के दो स्टॉक्स है तो यहाँ पे आपके दो स्टॉक्स दस स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। कंपनी ने अभी तक एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस नहीं करी है, वो अभी तक अपकमिंग में है। तो कंपनी की तरफ से जैसी कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट आएगा एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट को लेकर मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अब अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को जरूर से लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, बिकॉज फिनो मीडिया के अंदर आपको स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.